राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल शांति गंगा पर स्वागत है। बागेश्वर बालाजी महाराज की जय। दोस्तों, यदि आप भी बागेश्वर बालाजी महाराज के भक्त हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा।
आपने अपराजिता के फूलों के बारे में सुना है, अपराजिता के महत्व के बारे में सुना है। क्या आप भी अपराजिता के फूलों से अपने घर में सुख, शांति और समृद्धि प्राप्त कर सकते हैं? क्या आप इस बारे में जानते हैं? तो दोस्तों, इस वीडियो में हम अपराजिता के महत्व के बारे में, ऐसे उपायों के बारे में बात करेंगे। ये एक पौधा है, एक फूल है, क्या है, इस सब के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, वीडियो होने वाली है बहुत ही इंपॉर्टेंट। दोस्तों, अपराजिता के फूल दो तरह के होते हैं, एक सफ़ेद और दूसरा नीले रंग का। इस पौधे की एक बेल भी होती है जिसे धन बेल भी कहा जाता है। मान्यता ऐसी है दोस्तों कि जैसे जैसे यह बेल बढ़ती जाती है, घर में सुख, शांति और समृद्धि भी बढ़ने लगती है। तो आइए जानते हैं अपराजिता के फूल के पौधे को घर में लगाने से कितने फ़ायदे प्राप्त हम कर सकते हैं और लताओं में खिलने वाले इस फूल में कितनी अद्भुत शक्तियां हैं। दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। हिंदू धर्म में तुलसी की तरह कई पेड़ व पौधे बहुत ही पवित्र माने जाते हैं। उनमें से एक है अपराजिता के फूल। जी हाँ दोस्तों, यह फूल भगवान विष्णु और शिव को बहुत ही प्रिय हैं, बेहद प्रिय हैं। ज्योतिष शास्त्र के साथ आयुर्वेद में भी इस फूल के बारे में कई विशेष बातें बताई गई हैं। ऐसा माना जाता है दोस्तों कि घर में अगर इस पौधे को सही दिशा में लगाया जाए तो कभी भी कोई समस्या नहीं होती और आरोग्य की भी प्राप्ति होती है। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि अपराजिता के फूल का बहुत ही महत्व है और कुछ टोटके और उपाय भी इस फूल से जुड़े हुए हैं। इन उपायों के करने से धन धान्य की कमी दूर होती है और जीवन की हर मनोकामना भी पूरी होती है। दोस्तों, टोटके और उपाय काफ़ी सहज और सरल हैं, इनको बिना किसी झंझट के किया जा सकता है। तो आइए जानते हैं अपराजिता के फूल के उपाय के बारे में, कौन कौन सी उपाय आप कर सकते हैं। दोस्तों, इस उपाय से आप आर्थिक स्थिति आपकी अच्छी होती है, आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। अपराजिता के फूल से यदि आप ये उपाय कर लेते हैं तो आपके घर में धन की आमदनी बढ़ जाएगी। आर्थिक समस्याएं यदि लगी रहती हैं और मेहनत का फल भी अच्छा नहीं मिलता तो सोमवार का व्रत रखें और शिवलिंग की विधिवत पूजा अर्चना करने के बाद अपराजिता के फूल को शिव पर अर्पित कर दें। इसके बाद रुद्राक्ष की माला से महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। इसके बाद फूल को उठाकर घर में धन के स्थान पर रख दें। ऐसा करने से घर में धन धान्य की कमी नहीं होगी दोस्तों, और आपकी आर्थिक स्थिति भी बहुत मजबूत होने लगेगी। यदि आप इंटरव्यू देने में अपने आप को असहज महसूस करते हैं, सहज महसूस नहीं करते, आपको एंजाइटी फील होती है या आपको डर लगता है, तो ऐसे में आप क्या करें, 5 अपराजिता के फूल और 5 फिटकरी के छोटे छोटे टुकड़े ले लें और इंटरव्यू से एक दिन पहले अपने इष्ट देव को समर्पित कर दें और प्रार्थना करें उनसे कि आपका इंटरव्यू बहुत अच्छा हो जाए। इसके अगले दिन जब आप इंटरव्यू देने जाएं तो उन फूलों को अपने पर्स में रख लें, जैसा आप ठीक समझे, जैसे आप कर सकें अपने पर्स में रख लें या आप अपनी पॉकेट में रख लें, कैसे भी आप रख सकते हैं। ऐसा करने से आपको मनचाही नौकरी प्राप्त होगी दोस्तों, और ज़रूर प्राप्त होगी। करियर में तरक्की के अच्छे अवसर भी आपको प्राप्त होंगे यदि आप ऐसा करते हैं। आपके पास नौकरी है लेकिन फिर भी आपका प्रमोशन नहीं हो रहा, आपकी तरक्की नहीं हो रही, तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, यदि आपके घर में बीमारियां लगी रहती हैं, बीमारियां पीछा नहीं छोड़ती, इस वजह से आपकी धन का भी नाश होता है और साथ में आपके घर में कलह क्लेश भी बना रहता है, तो इस उपाय को आप ज़रूर करें। अगर घर में कोई भी बीमार रहता है, और अक्सर आपके घर में कोई ना कोई बीमार रहता है जिसकी वजह से आपकी आमदनी का काफ़ी हिस्सा इसी में खर्च हो जाता है, तो सोमवार के दिन आप क्या करें, शिवलिंग की पूजा अर्चना करने के बाद 3 अपराजिता के फूल अर्पित कर दें। पूजा पूरी हो जाने के बाद फूलों को उठाकर एक सफ़ेद कपड़े में रख लें और किचन के ईशान कोण में रख दें। ईशान कोण के बारे में जानकारी आपको बहुत सारी बुक्स पढ़कर मिल जाएगी या आप गूगल करके भी ये ईशान कोण के बारे में जान सकते हैं। ऐसा करने से बीमारियों से मुक्ति मिलती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बना रहता है। मित्रों, इस उपाय से धन की प्राप्ति भी होती है। आप धन प्राप्ति के लिए अपराजिता का ये उपाय ज़रूर करें। कौन सा उपाय, जो अब मैं बताने जा रही हूँ। अपराजिता के फूल के पौधे को गुरुवार और शुक्रवार के दिन घर में लगाना बेहद शुभ माना जाता है, बहुत ही शुभ है। यदि आप अपराजिता के पौधे को शुक्रवार के दिन या गुरुवार के दिन अपने घर में लगाते हैं तो इससे आपके घर पर भगवान की, ईश्वर की कृपा हमेशा बनी रहती है। गुरुवार का दिन भगवान विष्णु और शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी को समर्पित है। ऐसा करने से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहती है। वहीं अगर आप सोमवार या शनिवार को 3 अपराजिता के फूल बहते पानी में प्रवाहित कर दें तो ऐसा करने से धन प्राप्ति के मार्ग भी बनते हैं और कर्ज में भी कमी आती है। दोस्तों, यदि आपके घर में कोई ऐसा सदस्य है जिसका विवाह नहीं हो रहा तो आप इस उपाय को ध्यान से सुनें और इस उपाय को ज़रूर करके देखें। अगर विवाह में किसी तरह की परेशानी आ रही है तो सोमवार के दिन 7 अपराजिता के फूल लें और उन पर एक चुटकी नमक डाल दें। नमक आप कोई सा भी ले सकते हैं जो आपके घर में प्रयोग होता है। इसके बाद युवक व युवती के सिर के ऊपर से, यदि आपके घर में युवक है विवाह के योग्य, उसका विवाह नहीं हो रहा, या फिर युवती है जिसका विवाह नहीं हो रहा, तो कोई भी है उसके ऊपर से उसे 7 बार सुई की दिशा में वारें, यानी कि सुई की दिशा में जिस तरह से घड़ी की सुई चलती है उस तरह से आपको एंटी क्लॉकवाइज 7 बार उसके ऊपर से वार लेना है, उतार लेना है। इसके बाद उसे बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। ऐसा करने से जल्दी जो विवाह में अड़चन आ रही है वो दूर हो जाएगी और जल्दी विवाह के योग बनने भी शुरू हो जाएंगे। दोस्तों ज़रूर करिए इस उपाय को, बहुत से लोगों ने किया है और उन्हें उसके परिणाम भी प्राप्त हुए हैं। दोस्तों करके देखिए एक बार यदि आप इस तरह की किसी समस्या से ग्रसित हैं। दोस्तों अगला उपाय है शनि दोष। शनि दोष हम लोगों को बहुत परेशान करता है। किसी भी मनुष्य के अगर कुंडली में शनि दोष है या उसके जीवन में शनि की साढ़े साती चल रही है तो वो व्यक्ति परेशानियों से घिरता जाता है। तो यदि आप पर भी शनि का दोष है, नौकरी और व्यापार में उन्नति के लिए या कार्य स्थल पर अपराजिता के फूल के पौधे की जड़ को नीले रंग के कपड़े में बांधकर टांग दें। आप क्या करें, यदि कहीं पर भी शनि दोष है तो इस उपाय को आप कर सकते हैं। आप अपनी तरक्की के लिए, अपनी उन्नति के लिए कर सकते हैं। नौकरी और व्यापार में उन्नति के लिए आप अपने जहाँ पर भी काम करते हैं अपने कार्यस्थल पर अपराजिता के फूल के पौधे की जड़ को नीले रंग के कपड़े में बांधकर टांग दें जहाँ पर भी आप काम करते हैं। और 21 फूल शनि मंदिर में अर्पित कर दें। 21 फूल, यदि अपराजिता के 21 फूल लेने हैं आपको, शनि मंदिर में अर्पित कर देने शनिदेव को। ऐसा करने से नौकरी व व्यापार में चल रही समस्याओं से मुक्ति मिलती है, साथ ही करियर में भी खूब तरक्की होती है। साथ ही आप यदि शनि दोष से पीड़ित हैं, आप शनि दोष से पीड़ित व्यक्ति हैं या आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति जो शनि दोष से पीड़ित है, इस उपाय को कर सकते हैं आप। ऐसा करने से शनि के अशुभ प्रभाव में भी कमी आती है। दोस्तों ये थी आज की जानकारी अपराजिता के फूलों के बारे में, अपराजिता के फूल कितने महत्वपूर्ण हैं। ऐसी ही आश्चर्यजनक जानकारी के साथ मैं कल फिर हाजिर होंगी। आपने वीडियो को ध्यान से सुना, जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और वीडियो को आपको ध्यान से सुनने के लिए और वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।